आरआरबी एनटीपीसी की आंसर की जारी हो चुकी है और आंसर की जारी होने के बाद अब कुछ ही समय में यहाँ पर इसका रिजल्ट भी जारी किया जा सकता है और उसके बाद होने वाला है CBT-2 का Exam. अब यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में एक सवाल है कि CBT-2 के अंदर आखिर एक Exam लिया जाएगा या फिर अलग-अलग पोस्ट के हिसाब से यहाँ पर Exam लिया जाएगा, और कौन सी पोस्ट के लिए यहाँ पर CBT-2 के बाद टाइपिंग टेस्ट और यहाँ पर साइको टेस्ट नहीं होगा, यानी कि CBT-2 के बाद डायरेक्ट आप उस पोस्ट के लिए यहाँ पर एलिजिबल माने जाएंगे। तो कौन-कौन सी वो पोस्ट हैं और साथ ही CBT-2 में आपका क्या सिलेबस रहने वाला है वो भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखिए, सबसे पहले देखते हैं CBT-1 के अंदर आपका जो पेपर हुआ था उसमें 40 क्वेश्चन यहाँ पर आपके जनरल अवेयरनेस से थे, 30 क्वेश्चन यहाँ पर आपके मैथ्स से पूछे गए थे और 30 क्वेश्चन आपके रीजनिंग से थे। और टोटल टाइमिंग इसके लिए आपको दिया गया था 90 मिनट्स का। 90 मिनट में आपको यहाँ पर 100 क्वेश्चन करने थे। लेकिन देखिए CBT-2 के अंदर आपको ऐसा नहीं होगा। CBT-2 के अंदर आपको टाइम ड्यूरेशन 90 मिनट्स ही दी जाएगी, लेकिन अब जो क्वेश्चंस है, अब यहाँ पर क्वेश्चंस का नंबर जो है वो बढ़ जाएगा। यहाँ देखिए जनरल अवेयरनेस के आपको 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और यहाँ मैथ्स से आपसे 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और यहाँ रीजनिंग से आपसे 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो टोटल आपके पास क्वेश्चन हो गए यहाँ पर 120, यानी कि 120 क्वेश्चन आपको करने हैं यहाँ पर 90 मिनट्स के अंदर ही करने हैं। तो आपकी यहाँ पर स्पीड आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, स्पीड से आपको यहाँ पर बढ़ानी है अपनी स्पीड और साथ ही साथ अपनी एक्यूरेसी भी यहाँ पर आपको अच्छी रखनी है। एक चीज़ और हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर आपके जो मार्क्स काउंट होंगे वो 100 में से ही होंगे। देखिए किस तरह से होंगे हम आपको बताते हैं। जैसे आपने 120 में से यहाँ पर मान लीजिए आपके एक्यूरेट नंबर यहाँ बन रहे हैं 84, तो 84 को यहाँ पर अब 100 से हम मानेंगे, तो 100 से जब इसे मानेंगे तो यहाँ पर देखिए ये हो जाता है आपका 70, यानी कि आपके जो मार्क्स बनेंगे 100 में से, तो आपके मार्क्स कितने बनेंगे, यहाँ रॉ मार्क्स आपका 70 माना जाएगा। ठीक है, अगर आप 84 क्वेश्चन यहाँ पर एक्यूरेट राइट करते हैं या फिर कट कुटा के आपका जो भी यहाँ 120 में से निकलता है, तो 120 में से अगर आपके रॉ मार्क्स यहाँ 84 हैं तो उसे 100 में से डिवाइड करके यहाँ पर आपका जो रॉ मार्क्स बनेगा वो यहाँ पर बनेगा 70। तो इस तरह से आपका ये काउंट किया जाएगा आपके CBT-2 के अंदर। अब ये वाला पॉइंट आपको बहुत ही ध्यान से देखना है, क्योंकि देखिए इसमें आपको पोस्ट बताई गई है और आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे और किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे वो सारी चीज़ें हम आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर आपने ट्वेल्थ बेस पर फॉर्म भरा है तो आप 1 से लेकर 5 तक की जो पोस्ट है इनके लिए आप यहाँ पर प्रेफरेंस दे सकते हैं, इनके लिए आप योग्य माने जाएंगे। और अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप 6 से लेकर 13 तक की पोस्ट के लिए तो एलिजिबल है ही हैं, साथ में आप 1 से लेकर 5 तक की सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर एलिजिबल माने जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर CBT-1 जो हुआ था ये सभी पोस्ट के लिए कॉमन Exam हुआ था, लेकिन CBT-2 यहाँ पर अलग-अलग लेवल से होगा, यानी कि लेवल यहाँ पर सीपीसी यानी कि आपकी जो सैलरी है उस अकॉर्डिंग यहाँ पर Exam CBT-2 का होने वाला है। तो यहाँ पर पोस्ट नंबर 4 तक के लिए यहाँ पर एक सेपरेट Exam लिया जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर पोस्ट नंबर 5 के लिए यहाँ अलग Exam लिया जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर पोस्ट नंबर 6 जो है यहाँ ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए अलग से Exam लिया जाएगा। पोस्ट नंबर 7 से लेकर यहाँ पर इलेवन तक के लिए अलग से एग्जाम लिया जाएगा, यानी कि इनका CBT-2 अलग से लिया जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पर पोस्ट नंबर 12 और 13 के लिए यहाँ पर अलग से CBT-2 लिया जाएगा। अलग से CBT-2 लेने का मतलब ये है कि यहाँ पर अलग अलग पोस्ट वाइज यहाँ एग्जाम लिया जाएगा, यानी कि एग्जाम का जो सिलेबस होगा या क्वेश्चन की जो वैरायटी होगी वो बहुत ही अलग टाइप की आपको देखने को मिलेगी। लेकिन अब यहाँ पर अगर रेलवे ये अलग अलग एग्जाम लेता है तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो यहाँ हो सकता है कि रेलवे आने वाले टाइम पर कोई ऐसा नोटिस जारी कर दे जिससे कि यहाँ पर एक कॉमन CBT-2 ले लिया जाए, जिससे कि सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर एक ही एग्जाम करवाया जा सके। तो जल्द ही आपको इस तरह का कोई नोटिस देखने को मिल सकता है। अब देखिए यहाँ पर कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिसमें कि टाइपिंग टेस्ट होगा और यहाँ पर साथ ही साथ साइको टेस्ट भी होगा, लेकिन कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिसमें कि ना ही आपका टाइपिंग टेस्ट होना है ना ही आपका साइको टेस्ट होना है। तो वो पोस्ट है आपकी ट्रेन क्लर्क की और कॉमर्शियल क्लर्क, यहाँ पर जो कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क है, ये दो पोस्टों पर आपको सिर्फ CBT-2 clear करना है और अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं और आपको यहाँ पर बिना टाइपिंग टेस्ट और बिना साइको टेस्ट के आपको डायरेक्ट आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपका मेडिकल हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर गुड्स गार्ड जो कि एक अच्छी पोस्ट मानी जाती है और यहाँ senior commercial cum ticket clerk, इस पोस्ट के लिए भी आपका डायरेक्ट क्या होगा, यहाँ पर CBT-2 के बाद डायरेक्ट आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपका मेडिकल हो जाएगा। तो इस तरह से इन दो पोस्ट के लिए आपको ना ही आपको टाइपिंग टेस्ट देना है और ना ही आपका यहाँ पर साइको टेस्ट होना है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अगर आपको किसी भी तरह का डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।